फ़िल्म इंडस्ट्री में कुछ सेलिब्रिटीज ऐसे भी हैं जिनका Career शुरू तो बहुत अच्छे से हुआ, फ़ेमस भी हुए, लेकिन एक गलती ने सब कुछ बर्बाद कर दिया। आज ऐसे ही छह Stars के बारे में मैं आपको बताऊँगी जिनकी एक गलती ने उनके पूरे Career को बर्बाद करके रख दिया और आज की डेट में इंडस्ट्री में उन्हें लोग काम देने से हिचकते हैं। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है उस एक्टर का जो जब लॉन्च हुआ था तो कहा जा रहा था कि इंडस्ट्री का नेक्स्ट चॉकलेट बॉय है। हैंडसम लुक्स, स्टार पावर, एक स्टार फैमिली से बिलोंग ये करते थे। fardeen khan की मैं बात कर रही हूँ। fardeen khan को इनिशियली इंडस्ट्री ने एक्सेप्ट किया था और वो बड़ी बड़ी एक्ट्रेसेस के साथ फ़िल्में कर रहे थे। एक टाइम पर करीना कपूर के साथ भी उनकी जोड़ी को काफी पसंद किया जा रहा था, लेकिन fardeen khan से अपने Career के इनिशियल दौर पर ही एक बड़ी गलती हो गई। वो ड्रग्स मामले में पकड़े गए और उसके बाद लीगल केसेस में फंस गए। इस इंसिडेंट के बाद fardeen khan को इंडस्ट्री में काम मिलना कम हो गया, धीरे धीरे बंद ही हो गया और fardeen khan इंडस्ट्री से आउट हो गए। अगर fardeen khan के साथ वो ड्रग्स वाला एंगल नहीं होता तो शायद आज तक fardeen khan काम कर रहे होते, इंडस्ट्री में एक्टिव होते और बड़े खान्स में उनकी भी गिनती होती। इस लिस्ट में दूसरा नाम है उस सिंगर का जो शाहरुख खान की आवाज बन चुका था। अब आप समझ सकते हैं कि शाहरुख खान जो टॉप के सुपरस्टार है, उनकी आवाज बनना कितनी बड़ी बात होगी, क्योंकि शाहरुख खान के जो गाने हैं वो ज़्यादा पॉपुलर होते हैं और शाहरुख खान की आवाज़ बनने वाले सिंगर को भी फेम और पॉपुलैरिटी उतनी ही बड़ी मिलती है। ये शाहरुख खान की आवाज़ बन चुके थे और उतनी फेम, उतनी पॉपुलैरिटी के लेवल पर जा चुके थे, लेकिन उस टाइम शायद इनसे ये स्टारडम संभाली नहीं गई। इनकी ज़बान ऐसी फिसली कि इन्होंने इंडस्ट्री के खान्स के खिलाफ ही बोलना शुरू कर दिया, जिसके बाद इंडस्ट्री ने इन्हें काम देना बंद कर दिया और आज की डेट में ये अपने गानों के लिए कम और अपने विवादास्पद बयानों के लिए ज़्यादा जाने जाते हैं। ये और कोई नहीं बल्कि सिंगर अभिजीत भट्टाचार्य है। इस लिस्ट में तीसरा नाम है उस एक्टर का जो आउटसाइडर होते हुए सुपरस्टार बनने की क्वालिटी रखता था। उसके इंडस्ट्री में आने से बड़े-बड़े एक्टर्स हिल गए थे क्योंकि उसने एक्टिंग इतनी दमदार की। लुक्स बहुत अच्छे थे, एक्टिंग दमदार और प्रोड्यूसर्स डायरेक्टर्स की वो पसंद बन गया था। इंडस्ट्री में कुछ ही समय फिल्में की, लेकिन जितनी भी फिल्में की वो अच्छी फिल्मों में काउंट होती है। लेकिन पर्सनल लाइफ में इतनी बड़ी कंट्रोवर्सी हुई कि इंडस्ट्री से आउट हो गए। आज कहाँ है, क्या कर रहे हैं, किसी को नहीं पता। ये एक्टर है Shiney Ahuja. हम सब जानते हैं Shiney Ahuja को कितना पसंद किया गया, उनकी कितनी अच्छी फैन फॉलोइंग बनी, लेकिन उनकी मेड ने उन पर आरोप लगाया कि Shiney Ahuja ने जब शाइनी की बीवी घर पर नहीं थी तब मेड का रेप करने की कोशिश की, तो रेप का ये केस Shiney Ahuja पर चला और इंडस्ट्री उनसे दूर हो गई। आज नामो निशान नहीं है Shiney Ahuja का कि वो कहाँ है, क्या कर रहे हैं। हालांकि welcome back से उन्होंने आने की कोशिश की थी, लेकिन पब्लिक ने उन्हें वो प्यार नहीं दिया और फिर Shiney Ahuja टूट गए। उन्होंने कभी कमबैक की हिम्मत नहीं की। इस लिस्ट में चौथा नाम उस एक्टर का है जो खान्स के लिए बहुत बड़ा कंपटीशन बन चुका था। जहां भी स्क्रीन पर खड़ा होता तो लाइमलाइट खींच लेता था और अच्छे एक्टर के रूप में जाना जा रहा था। लेकिन उनसे गलती ये हो गई कि जब उन्हें स्टारडम मिला, जब उन्हें पावर मिली, तो उन्होंने उस पावर को एक बहुत बड़े पावरफुल व्यक्ति के खिलाफ यूज करने की कोशिश की, जिस कारण वो इंडस्ट्री से आउट से हो गए और इंडस्ट्री वालों ने उनके साथ डर से काम करना बंद कर दिया। ये एक्टर है vivek oberoi. vivek oberoi बहुत जल्दी स्टार बन गए, लेकिन स्टार बनते ही उन्होंने सलमान खान को ललकार दिया। सलमान खान vivek oberoi से पावरफुल बहुत ज़्यादा थे। सलमान ने जब अपनी पावर दिखाई तो इंडस्ट्री ने विवेक को काम देना बंद कर दिया। vivek oberoi को कई प्रोजेक्ट से हटा दिया गया। कई लोग vivek oberoi के साथ काम करने से कतराने लगे और जिन लोगों के साथ vivek oberoi काम कर रहे थे उन्हें भी धमकी मिलने लगी कि इसे हटा लो फिल्म से। इस तरह से vivek oberoi का करियर तबाह हो गया। उन्होंने उसके बाद भी फिल्में की, लेकिन उनके काम की चर्चा अब इंडस्ट्री नहीं करती है। इस लिस्ट में पांचवा नाम है shakti kapoor का। नाइन्टीज का वो दौर था जब shakti kapoor हर दूसरी फिल्म में नजर आते थे और shakti kapoor Career वाइज अच्छा कर रहे थे। ये 2000 में भी shakti kapoor को हर दूसरी फिल्म में लिया जा सकता था, लेकिन उसी टाइम पर shakti kapoor से ऐसी गलती हो गई कि इंडस्ट्री वाले उनके साथ काम करने से झिझकने लगे। shakti kapoor का एक sting operation वायरल हो गया जिसमें देखा गया कि कैसे यंग लड़कियों को काम दिलवाने के नाम पर सेक्सुअल फेवर्स shakti kapoor मांगते हैं। तब shakti kapoor की बहुत बदनामी हुई। इस बदनामी का असर उनके अच्छे खासे करियर पर पड़ा। अगर ये इंसिडेंट shakti kapoor की लाइफ में नहीं होता तो आज भी वो इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा एक्टिव होते, क्योंकि shakti kapoor जिस जॉनर के एक्टर है उन्होंने कॉमेडी भी की है, नेगेटिव रोल्स भी किए हैं, सीरियस रोल्स भी किए हैं। उनके जैसे एक्टर्स इंडस्ट्री में कम है। shakti kapoor की sting operation वाली कंट्रोवर्सी नहीं हुई होती तो शायद वो अभी भर भर कर इंडस्ट्री में काम कर रहे होते। इस लिस्ट में छठा नाम है उस सितारे का जिसने बहुत कम समय में टीवी में नाम कमा लिया, टीवी से फिल्मों में चले गए, फिल्मों में जाकर अमिताभ बच्चन के साथ काम कर लिया, टीवी का सुपरस्टार बनकर वो फिल्म का सुपरस्टार बनने ही चले थे कि वो भी फंस गए sting operation में ही। ये एक्टर और कोई नहीं बल्कि अमन यतन वर्मा है, जिन्हें बहुत प्यार दिया ऑडियंस ने। अमन वर्मा का फेस ऐसा था कि बॉय नेक्स्ट डोर वाली बात थी कि हर माँ को अपना बेटा इसी रूप में चाहिए था, इसीलिए इंडियन ऑडियंस ने अमन वर्मा से बहुत जल्दी कनेक्ट कर लिया और वो पॉपुलर भी हो गए और उनके पॉपुलैरिटी के दम पर टीवी के साथ-साथ फिल्में भी करने लगे। लेकिन जिस वक्त वो अपने करियर के पीक पर थे तभी अमन यतन वर्मा का भी एक sting operation आया जिसमें दिखाया गया कि कैसे अमन यतन वर्मा एक लड़की को काम दिलवाने के नाम पर उसे सेक्सुअल फेवर्स मांगते हैं।
इस तरह की चीज इस sting operation में दिखाई गई थी। इस sting operation से लंबे समय तक अमन यतन वर्मा इंडस्ट्री से गायब रहे थे। हालांकि इस sting operation की सच्चाई अमन यतन वर्मा ने कुछ समय पहले ही Bollywood Thikana के साथ इंटरव्यू के दौरान शेयर की थी कि कैसे उन्हें फ्रेम किया गया था, उन्हें फंसाया गया था। और जहां तक बात है बदनामी की, तो इस कंट्रोवर्सी से उनकी नेगेटिव पब्लिसिटी इस हद तक हुई कि इस कंट्रोवर्सी ने उनके लिए नेगेटिव जोनर के रोल्स का रास्ता भी खोल दिया, क्योंकि उससे पहले अमन यतन वर्मा को सिर्फ पॉजिटिव रोल्स मिल रहे थे, बट इस कंट्रोवर्सी के बाद लोग उन्हें नेगेटिव रोल्स भी देने लगे, तो उन्हें वैरायटी ऑफ वर्क मिलने लगा इंडस्ट्री में। तो ये है वो सितारे जिनकी एक गलती ने इनके पूरे Career को तबाह कर दिया।